हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel knowledge and education Adda में। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Ncert Science के क्लास सेवन्थ के Chapter-9 के बारे में, जिसका नाम है मृदा। दोस्तों, इसके प्रीवियस वीडियोस में हमने Ncert Science का ही क्लास सेवन के Chapter-1 से लेकर के 8 तक के चैप्टर को कंप्लीट किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं और साथ ही हमने क्लास 6 के पूरे चैप्टर्स को कंप्लीट भी कर लिया है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मृदा अर्थ, मृदा का अर्थ है मिट्टी। यह सबसे महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधनों में से एक है और यहाँ पेड़ों की जो जड़ें होती हैं उनको थाम करके उसमें जल और पोषक तत्वों की आपूर्ति कराता है और साथ ही उनको वृद्धि करने में सहायता प्रदान करता है। और जो मिट्टियाँ होती हैं, मिट्टी जो है वो अनेक जीवों का वास स्थान भी होता है, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे छोटे मोटे जीव जंतु रहते हैं। और कृषा, कृषि के लिए जो मृदा है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, बहुत ही अनिवार्य होता है। बिना मिट्टी के तो कृषि हो नहीं सकती है, क्योंकि हर चीज़ें उसी पे बोई जाती हैं। तो यह जो कृषि है इसके द्वारा हमें भोजन मिलता है, कपड़े मिलते हैं, आश्रय मिलती है। तो इस प्रकार से मृदा हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग है। अब हम मृदा के बारे में पढ़ेंगे कि मृदा जो है वह जीवन से क्या है, भरपूर है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि जो वर्षा के ऋतु में जो केचुए होते हैं वो ज़मीन से बाहर निकल के आते हैं। तो ऐसा क्या होता है, क्योंकि वो ज़मीन के नीचे रहते हैं, अंदर रहते हैं, और जब उसके अंदर पानी भर जाता है तो ऑक्सीजन लेने के लिए वो बाहर आते हैं। तो इससे हमें पता चलता है कि केचुए जो है वो ज़मीन के नीचे रहते हैं। और साथ ही बहुत सारे जो भी हमारे छोटे मोटे जीव जंतु होते हैं वो ज़मीन के नीचे रहते हैं। हम इसको कुछ एक्टिविटी से समझते हैं। एक्टिविटी 9.1 में हमसे कहा गया है कि आप, अ, जो मिट्टी है उसके कुछ नमूनों को एकत्रित कर लीजिए, फिर उसको ध्यान से देखिए लेंस का यूज़ करके, आवर्धक लेंस का यूज़ करके। तो आप क्या देखेंगे, जो मैग्नीफाइंग लेंस है उसकी सहायता से आप देखेंगे कि आपको बहुत सारे वहाँ पर जीव जंतु आपको वहाँ पर दिखाई देंगे। तो जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि बच्चे जो है मृदा के नमूनों को एकत्र करके उसमें जो है उसको ऑब्जर्व करके देखते हैं। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि वहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ें, जैसे कि चींटी हो गई या फिर केचुए हो गए, और इसके अलावा भी सांप वगैरह का भी वासस्थान होता है मृदा में। तो आपने देखा कि मृदा में उसके अलावा भी और सारी चीज़ें पाई जाती हैं। वो क्या-क्या होती हैं, जैसे पॉलीथीन की थैलियाँ, प्लास्टिक, ये सभी मृदा में होती हैं और ये मृदा को म-, प्रदूषित करती हैं। क्योंकि हमने जब मिट्टी का सैंपल लिया तो हमें सिर्फ केवल वहाँ पे, अ, छोटे जीव जंतु ही नहीं मिले, बल्कि हमें वहाँ पर क्या मिली, कुछ, अ, अलग चीज़ें भी मिली, जैसे कि कचड़े हो गए जो फेंक दिए जाते हैं ज़मीन में, जैसे प्लास्टिक हो गई और जो भी उसकी थैलियाँ हो गई प्लास्टिक की, पॉलीथीन वगैरह की, ये सभी चीज़ें उसमें मिलती हैं और ये बहुत ही प्रदूषण करती है, प्रदूषित करती है मिट्टी को।
ये मृदा में रहने वाले जीवों को भी हानि पहुंचाते हैं। इसीलिए पॉलीथीन की थैलियों और प्लास्टिक की वस्तुओं के उपयोग पर प्रतिबंध किया जा रहा है, मतलब उसको रोका जा रहा है। और ऐसे अपशिष्ट पदार्थों और रसायनों को मृदा में छोड़ने से पहले उनको क्या करना चाहिए, उन्हें उपचारित करना चाहिए, यानी कि उनमें से जो कीट, जो हानिकारक चीज़ें हैं उनको निकाल देने चाहिए। तो मृदा जो है उसके बारे में हम यहाँ देखेंगे कि मृदा बहुत सारे परतों से बनी होती है। सिर्फ आप मिट्टी में देखते होंगे बस आपको ऊपर का ही लेयर दिखता है, लेकिन ऐसा नहीं है, उसमें बहुत सारे नीचे एक लेयर्स होते हैं। तो यहाँ पर चलिए हम देखते हैं उनके लेयर्स के बारे में। तो यहाँ पर आपसे बोला गया है एक्टिविटी 9.2 में, आप थोड़ी सी मिट्टी को लीजिए और उनके ढेलों को आप तोड़ करके जैसे चूर बना लीजिए, एकदम जैसे नहीं होता है कि उसको एकदम हाथ से एकदम छोटे-छोटे करके पीसेस में कन्वर्ट कर लीजिए और उसके इस, उस हिस्से को ले करके जल से भरे कांच के ग्लास में डालिए। आप जैसे ही उसमें डालेंगे तो उसको आप जब अच्छी तरह से हिला देंगे, मिट्टी पूरी तरह से पानी में जब घुल जाती है तो आप कुछ देर के बाद देखेंगे तो वहाँ पर क्या आपको दिखेगा, पानी के अंदर कुछ लेयर्स दिखेंगी, जो कि ये क्या है, मृदा परतें हैं। और ये मृदा की परतें सिर्फ ऊपरी परतें हैं, जो आपने मिट्टी अभी ऊपर से लिया है उसमें कई सारी चीज़ें होती हैं। सिर्फ हमें मिट्टी ही नहीं मिलती, मिट्टी क्या होती है वो कई सारी चीज़ों से मिलकर बनी है। जैसे कि आपने जैसे ही वहाँ मिट्टी को, उस मिट्टी को पानी में घोला तो आपने क्या देखा, उसमें सबसे ऊपर आपको ह्यूमस मिला, फिर आपको उसके नीचे जल मिलेगा, फिर उसके नीचे आपको मृत्तिका मिलेगी, यहाँ पर आपको मिलेगी बालू और फिर उसके सबसे नीचे मिलेगी बजरी। बजरी जो होती है वो बालू से बड़ी होती है और भारी होती है, इसलिए यह सबसे नीचे की परत होती है और सबसे ऊपर आपको ह्यूमस मिलेगा। ह्यूमस क्या होता है दोस्तों, जो मिट्टी में जो भी सड़े गले पदार्थ होते हैं, सड़े गले जीव पदार्थ वगैरह जो होते हैं, जैसे पत्ती के टुकड़े हो गए या फिर जो हल्के जीव होते हैं जैसे चींटी वगैरह हो गई, ये सब ऊपर आकर के तैरने लगते हैं तो उन्हें हम ह्यूमस कहते हैं। ह्यूमस का मतलब है कि सड़ी गली पत्तियों के टुकड़े या फिर जंतु के जो अवशेष होते हैं वही सब होते हैं ह्यूमस में। इसके अलावा हम देखते हैं दोस्तों कि जो हमारा पवन है वो जल और जलवायु की क्रिया से शैलों के यानी चट्टानों के टूटने पर मिट्टी का ही निर्माण होता है। जैसे आप सोच रहे होंगे कि मिट्टी बनती कैसे है, तो मिट्टी कहीं से नहीं आती है, ये कोई अलग सी चीज़ नहीं है ये, बल्कि जो चट्टान होते हैं वह धीरे-धीरे करके जब उन पर पानी पड़ेगा और उन पर हवा चल करके वो जब नीचे आकर गिरेंगे तो धीरे-धीरे वो टूटने लगते हैं और टूट के बिखरने लगते हैं और छोटे-छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट होते हैं, जिसको हम कहते हैं कि यहाँ पर क्या हो गया, अपक्षय हुआ है और इसके बाद यहाँ पर मिट्टी का निर्माण हो जाता है। और दोस्तों इसी क्रिया को हम अपक्षय कहते हैं, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दो चीज़ों को आपको याद रखना है, अपक्षय और अपरदन। अपक्षय का मतलब होता है कि जो चट्टानों से मिट्टी का टूट करके नीचे ज़मीन पर फैल जाना, उससे जब क्या होता है, मृदा का निर्माण होता है। और अपरदन अभी आप पढ़ेंगे, जिसमें क्या हो, आप पढ़ेंगे कि जो मिट्टी के कण हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर उड़कर चले जाते हैं और कई आकृतियों का निर्माण भी करते हैं।
तो किसी किसी मृदा की प्रकृति उन शैलों पर निर्भर करती है जिनसे इनका निर्माण हुआ है। यानी जैसे यहाँ के शैल यानी जिन चट्टानों से मिट्टी बनी है उसकी प्रकृति भी वैसे ही डिपेंड करेगी। तो ऐसे मिट्टी की विभिन्न परतों से गुजरती हुई आपको एक मृदा परिच्छेदिका मिलेगी। यानी कि आप जब मिट्टी को कट करेंगे तो आपको मिट्टी के अंदर एक कई सारी लेयर्स मिलेंगी। अभी आपने सिर्फ ऊपर के परत को निकाल कर पानी में घोला तो आपको ये सारी चीज़ें मिली, पर अभी आप उसको मिट्टी को जब कट करेंगे तो आपको कई सारी लेयर्स मिलेंगी। इन लेयर्स को हम कहते हैं दोस्तों संस्तर स्थितियाँ। ये क्या होती हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं मिट्टी, मिट्टी के नीचे कई सारी लेयर्स है। सबसे ऊपरी परत है संस्तर ए, संस्तर स्थिति ए, संस्तर स्थिति बी, सी और सबसे नीचे जो है वो आधार शैल है। तो यहाँ पर आप मृदा की परिच्छेदिका देख रहे हैं, यानी उसकी क्या देख रहे हैं, जो उसको कट करने पर यहाँ पर एक स्थिति मिली है जो कि कई सारी लेयर्स बन जाती मिट्टी की, उसके बारे में बात की गई है। तो जनरली अगर आपको ये चीज़ देखना है तो आप कहाँ जाकर देख सकते हैं, जैसे कहीं पर अगर मान लीजिए कुएँ की खुदाई की गई है तो कुआँ बहुत गहरे होता है, बहुत गहराई में होता है, तो वहाँ पर आप कुएँ की जब नींव खोदते समय देखेंगे या फिर किसी की इमारत की नींव जब खोदते हुए देखेंगे तो आपको ये वाली चीज़ दिखाई देगी, यानी मिट्टी की कई सारी संस्तर स्थितियाँ दिखाई देंगी। इसके अलावा जहाँ पर आपने देखा होगा हाल ही में खुदाई वगैरह की गई होगी तो भी आप देख सकते हैं कि संस्तर स्थितियाँ बनती कैसे हैं। तो इसमें क्या है दोस्तों, आप जैसे कि देख रहे हैं इसमें कई सारी लेयर्स बनी हैं, तो इन लेयर्स के बारे में हम पढ़ लेते हैं। सबसे ऊपरी वाली जो संस्तर स्थिति है वो जनरली हरे रंग की होती है सामान्यतः, क्योंकि ये हरे रंग की इसलिए होती है क्योंकि ह्यूमस और खनिजों से इसका निर्माण होता है और ह्यूमस जो है वो मृदा को उर्वर बनाता है, यानी कि उसको क्या बना देता है, उसको बहुत अच्छे से वहाँ पर क्या कर देता है, उर, उसको उर्वरक के रूप में कन्वर्ट कर देता है जो ह्यूमस होता है मिट्टी को, और पादपों को पोषण भी प्रदान करता है। यह परत जो है मृदु संरंध्र और अधिक जल को धारण करने वाली होती है, इसीलिए इसको हम शीर्ष मृदा कहते हैं या फिर हम इसको संस्तर स्थिति ए बोलते हैं। और जो ये जो शीर्ष मृदा होती है ना, इसी में इसी पर ही बहुत सारे जीव आवास करते हैं, ऊपरी परत पे ही रहते हैं सब, जैसे कि केचुए हो गए, कृमि हो गए, छछूंदर हो गए, इसके अलावा भी बहुत सारे जीव होते हैं वो रहते हैं। और छोटे पादप भी जो होती हैं उनकी जड़ें भी पूरी तरह से शीर्ष मृदा में ही रहती हैं। बाकी जो बड़े बड़े पेड़ होते हैं उनकी जड़ें होती हैं वो और नीचे जा सकती हैं, पर छोटे पादपों की जो जड़ें होती हैं वो यहीं पर रहती हैं। और शीर्ष मृदा के नीचे की परत में ह्यूमस हो कम होती है, क्योंकि खनिज क्या होता है वहाँ पर ह्यूमस कम हो जाएगा तो लेकिन इस जगह पर खनिज ज़्यादा होगा, यानी संस्तर स्थिति बी की बात की जा रही है यहाँ पर दोस्तों, जो अभी आपने चार लेयर देखे उसमें तो नीचे वाली जो परत है, पहली परत के बाद जो दूसरी परत है उसे हम संस्तर स्थिति बी या फिर मध्य परत कहते हैं। ये जनरली क्या होती है, कठोर होती है और बहुत ही घनी होती है और इस पर खनिज अधिक पाया जाता है। अब हम तीसरी लेयर की बात करते हैं, सी संस्तर स्थिति।
जो कि दरारों और विदरों के युक्त होती हैं और शैलों से शैलों के छोटे छोटे ढालों से बनी होती है। और इस परत के नीचे आधार शैल होता है जो कि बहुत कठोर होता है और इसे फावड़े से खोदना भी कठिन होता है, यानी बहुत कठोर होती है। कई सारी परतें होती है, सबसे निचली वाली परत बहुत कठोर होती है क्योंकि ये शैलों से बनी है। अब हम यहाँ पर मिट्टी के प्रकार के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि मिट्टी जो है वो प्रकारों पर कैसे डिपेंड करेगा, क्योंकि वो जिस सेल से बना है उसी के ऊपर वो डिपेंड करेगा। तो मिट्टी में क्या होता है, बहुत छोटे छोटे कण होते हैं जिसमें बालू और चिकनी मिट्टी भी होती है। और किसी मिट्टी में बालू और चिकनी मिट्टी का अनुपात जो है वो शैल पर निर्भर करता है, जिसके कण जिनके कणों से ये बने हैं। शैल कणों और ह्यूमस का मिश्रण ही क्या होता है, मृदा कहलाता है। जीवाणु जैसे बैक्टीरिया, ये सभी क्या होते हैं, इसमें महत्वपूर्ण अंग है। जैव भी जो है वो मृदा का महत्वपूर्ण अंग है, जैसे बैक्टीरिया हो गए, केचुए हो गए, ये सभी जीव जो हैं मृदा के बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स माने जाते हैं, क्योंकि यही ह्यूमस बनाते हैं। अब हम यहाँ पर देखेंगे दोस्तों कि मिट्टी के साइज़ के अकॉर्डिंग उसको कैसे डिवाइड किया गया है। यदि मृदा में कणों का अनुपात अधिक होता है तो उस मिट्टी को हम कहते हैं कि यह बलुई मिट्टी है, क्योंकि इसमें बालू ज़्यादा होता है, यानी कि इसमें मोटे कण ज़्यादा होते हैं, इस वजह से इसको बलुई मिट्टी कहते हैं। और यदि बारीक कणों का अनुपात जो है वो अपेक्षाकृत ज़्यादा होता है, यानी यहाँ पर बड़े कणों का नहीं बल्कि छोटे कणों का आकार जो है वो अगर ज़्यादा है तो उसे हम कहते हैं वो हमारा मृण्मय मृदा है। इसके अलावा जो मृदा बड़े और छोटों दोनों कणों को मिला करके बनता है उसे हम कहते हैं कि वो दोमट मिट्टी है। इसी प्रकार से यहाँ पे मिट्टी की को तीन भागों में हमने देखा, बलुई मिट्टी, दोमटी मिट्टी और मृण्मय मिट्टी। और बालू के कणों के बीच, यहाँ पर दोस्तों हम सबके बारे में अभी डिटेल से देखेंगे। तो आपको पता है कि बालू के कण जो होते हैं वो बहुत बड़े होते हैं और ये आसानी से एक दूसरे के पास जुड़ नहीं पाते, अतः इनके बीच में बहुत ज़्यादा खाली स्थान होता है और ये वायु से भरे होते हैं। हम यह कह सकते हैं कि जो बालू होता है वहाँ से जो जल का निकास होता है वो बहुत ही आसानी से हो सकता है और इस कारण यहाँ पे बलुई जो मिट्टी होती है वो हल्की, वो शुष्क होती है, हल्की होती है और सुवातित का अर्थ है यहाँ पर हवा का आदान प्रदान आसानी से हो जाता है। सुवातित, वात का मतलब होता है हवा और सु का मतलब होता है सुगम, यानी जहाँ पर हवा का आना जाना बहुत ही सुगमता से होता है, तो इसलिए इसको सुवातित कहते हैं। मृत्तिका मिट्टी यानी कि जो दूसरी मिट्टी थी उसके कण जो हैं वो सूक्ष्म होने के कारण जुड़े हुए होते हैं और उनके बीच में स्थान भी कम होगा और बलुई मिट्टी के विपरीत इनके कणों के बीच में सूक्ष्म स्थानों में जल जो है वो रुक जाता है। अब बलुई मिट्टी में आपने जैसे बालू को ही देखा, जब आप उसमें पानी डालेंगे तो तुरंत नीचे चला जाता है, लेकिन अगर आप मिट्टी में पानी डालते हैं तो वो तुरंत नीचे नहीं जाता है, कुछ देर के बाद जाता है, क्योंकि वो पानी को क्या करता है, रोक लेता है। तो इसी टाइप से हम यहाँ पे देखते हैं कि ये जो चिकनी मिट्टी होती है इसमें वायु जो होती है वो बहुत कम होती है, लेकिन यह भारी होती है क्योंकि इसमें बलुई मिट्टी की अपेक्षा अधिक जल रहता है। और पेड़ों को उगाने के लिए सबसे अच्छी मिट्टी जो है वह दोमट मिट्टी होती है और दोमटी मिट्टी जो है वह बालू, चिकनी मिट्टी और गाद इन सभी को मिलाकर बनती है।
गाद जो क्या होता है, गाद का अर्थ होता है कि जो नदी होते हैं ना, नदियों के साथ बहुत सारे जो है उनके आधार में आप देखते होंगे नदी के नीचे बहुत सारे मिट्टियों का कण रहता है, तो उसी को हम गाद कहते हैं। और गाद गाद जो है उनके कणों का जो साइज़ होता है वो बालू और चिकनी मिट्टी के साइज़ के बीच का होता है, यानी कि ना तो ना तो बहुत बड़ा ना तो बहुत छोटा। दोमटी मिट्टी में भी ह्यूमस होता है। इस प्रकार की मृदा में पादपों की वृद्धि के लिए उचित मात्रा में जल धारण क्षमता होती है। दोस्तों हम एक कुछ एक्टिविटी देखते हैं, एक्टिविटी 9.3 हमसे बोला गया है कि आप मिट्टी को लीजिए और उनके बारे में बताइए कि उन जो अलग अलग मिट्टी है ना, दोमटी मिट्टी, बलुई मिट्टी, मृण्मय मिट्टी, इन सब में हमको ये जानना है कि कौन सी मिट्टी कैसी किस आ, किस लायक हो सकती है। तो आप मिट्टी को लेकर जैसे यहाँ गूँथा गया वैसे गूँथिए और गूँथ करके कुछ इस टाइप का आप कई स्ट्रक्चर बनाइए, कभी गोल बनाइए, कभी इस टाइप से सिलेंड्रिकल लंबा बनाइए, बेलनाकार, तो कभी इस तरह से छल्ले के रूप में बनाइए। तो जो मिट्टी आपको अच्छे से आकार प्रदान कर रही है वो मिट्टी सबसे अच्छी मिट्टी होगी, और जिस मिट्टी से आपको आकार अच्छे से नहीं प्राप्त हो रहा है वो मिट्टी क्या होगी, उतनी ही मतलब चिकनी नहीं होगी। तो वैसे तो सब मिट्टी का अलग अलग काम है, अभी हम यहाँ पर देखेंगे भी। तो यहाँ पर हमने देखा कि जो मृदा से जो गोला बनाना, जो भी हमने बनाया और बेलन बनाया, ये सब है, इससे हमें मिट्टी के बारे में पता चलेगा कि कौन सी मिट्टी है जिससे हम मनचाहा आकार बना सकते हैं। तो इस तरह से आप मूर्ति और खिलौने भी देखे होंगे लोगों को बनाने के लिए। दोस्तों हम यहाँ पर पढ़ते हैं मृदा के गुण के बारे में। तो मृदा का गुण क्या होता है? मृदा के अंदर बहुत सारे गुण होते हैं। सबसे पहला है कि मृदा में जल का क्या होता है, अंतःस्रवण होता है। यानी मृदा में जल का अंतःस्रवण कैसे होता है, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि उसको समझने के लिए यहाँ पर बूझो और पहेली ने एक एक्टिविटी की है, जिसको हम देखते हैं कि यहाँ पर उन्होंने दो फिफ्टी फिफ्टी बाई फिफ्टी यानी कि पचास इंटू पचास साइज़ का उन्होंने दो वर्ग बनाया, जिसमें से एक उनके फर्श पर बनाया और दूसरा कच्ची सड़क पर बनाया, और दोनों में उन्होंने पानी भर करके डाल दिया पानी की बॉटल को। तो उन्होंने एक चीज़ देखा कि जो फर्श पर पानी गिरा था वो जल्दी से पानी बहकर चला गया, लेकिन जो पानी उन्होंने कच्ची मिट्टी पर डाला है वो क्या हो गया, अवशोषित हो गया। तो इस टाइप से यहाँ पर हमने इस एक्टिविटी को समझ लिया कि मिट्टी में क्या होता है, जल को अंतःश्रवण करने का गुण होता है, यानी कि जल को अवशोषित करने का गुण होता है। दूसरी एक्टिविटी 9.4 हम समझेंगे यहाँ पे कि आप यहाँ पर क्या कीजिए कि तीन दल बनाइए जिनका कुछ नाम रख दीजिए एबीसी। तो आपको यह मालूम करना है कि इसमें किसी दिए गए स्थान पर पानी की कितनी तेज़ी से मिट्टी में नीचे जाने की क्षमता होती है, कौन सी जगह का पानी जो है वो कितनी तेज़ी से नीचे जाता है। तो इस टाइप से आप यहाँ पर एक आकार भी बना सकते हैं। मान लीजिए आपको बेलन बनाना है तो उस बेलन में आप आकार बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप इस टाइप की एक्टिविटी कीजिए, बॉटल लीजिए, उसको कट कीजिए, फिर यहाँ पर या तो आप बॉटल का ही पाइप बना दीजिए या फिर किसी पाइप को मिट्टी में गाड़ दीजिए, और जब उसको ज़मीन पर गाड़ेंगे तो आपको जो टीम बना है ए बी सी, तीनों जो है वो सेम साइज़ की ही जगह पर गाड़ेंगे। मतलब कि जितना साइज़, अगर मान लीजिए 2.5 सेंटीमीटर नीचे गड़ा है तो तीनों साइज़ जो है वो 2.5 ही नीचे होना चाहिए ज़मीन में, तीनों के ही बॉटल्स। तो फिर आप उस पर पानी डालिए और फिर आप नोटिस कीजिए कि कौन सी जगह की मिट्टी में जो पानी है वो कितनी जल्दी अवशोषित हो रहा है। तो यहाँ पर गहराई ली गई है दो सेंटीमीटर की और फिर यहाँ पर देखा गया है उसमें 200 सौ पानी डाल करके, और यहाँ पर यह पता किया गया है कि किस जगह पर पानी जो है वो आसानी से अवशोषित हो रहा है और किस जगह पर नहीं। तो पानी में अवशोषण की मात्रा को ज्ञात करने के लिए एक फॉर्मूला होता है कि अंतःस्रवण की दर जो है वो जल की मात्रा बटे अंतःस्रवण की अवधि, यानी कि जो पानी हमने लिया 200 सौ उस पानी को ज़मीन में अवशोषित होने में कितना समय लग रहा है। मान लीजिए 20 सेकंड का समय लग रहा है या 20 मिनट लग रहा है, तो उस 200 सौ को 20 से डिवाइड करेंगे तो आपको पता चल जाएगी कि वह पानी जो है वो कितने जल्दी ज़मीन में या फिर कितनी फास्ट जो है वो कितना एमएल पानी ज़मीन में जा रहा है। तो इस टाइप से आप एक फार्मूले से उसको निकाल सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ से हमको पता चलेगा कि जो पानी के अंतःस्रवण की जो क्रिया होती है वो सब जगह समान नहीं होती, कहीं पर ज़्यादा अवशोषण होता है तो कहीं पर कम। अब हम यहाँ पर दूसरा पॉइंट पढ़ते हैं मृदा के प्रॉपर्टी में, मृदा की नमी। मृदा में नमी होती है दोस्तों। मृदा में नमी को आप कैसे समझेंगे? जैसे कि आप देखे होंगे, जैसे कभी गर्मी में आप कभी धूप में दोपहर में गए होंगे, बहुत ही गर्मी पड़ रही है और दोपहर में आप किसी खेत में या फिर खुली जगह पर आप गए होंगे तो आपने देखा होगा कि ज़मीन के ऊपर की वायु जो है वो कांपती हुई दिखाई देती है। ऐसा दिखता है, क्यों ऐसा होता है? यहाँ पर क्या होता है कि जैसे ही गर्म वायु वैस मतलब जैसे गर्म वायु वैसे ही ऊपर उठती उठ रही है, जैसे आग के लावा की तरह। तो ऐसा होता क्यों है? यहाँ पर कुछ एक्टिविटी से समझते हैं। नाइन पॉइंट फाइव में हमसे कहा गया है कि आप क्या कीजिए, ऐसी एक क्वथन नली लीजिए और उसमें क्या डालिए, मिट्टी को डालिए और फिर उसे स्टैंड से ऐसे बाँध दीजिए और फिर यहाँ नीचे बर्नर से गर्म कीजिए। और मिट्टी को जैसे आप गर्म करेंगे तो आपको ऊपर ग्लास में यानी क्वथन नली में जल की बूंदें दिखाई देंगी। इससे हमें यह पता चल रहा है कि मृदा में क्या होती है, नमी होती है। मिट्टी में नमी है तभी तो वहाँ से मिट्टी से पानी निकल के क्वथन नली में चिपक रहा है या जल की बूंदें भाप बन रही हैं। अगर मिट्टी हमारी सूखी होती या शुष्क होती तो ऐसा नहीं होता, यानी हर मृदा में क्या होता है, नमी होती है। गर्मियों में भले ही ज़्यादा सोख लिया जाता है पानी, बट होता सब में है। तो गर्मी, गर्म दिनों में जल, मृदा से जल वाष्पन के कारण ही ऊपर उठती है और जलवाष्प वायु को अपेक्षाकृत सघन बना देती है और इससे सूर्य के प्रकाश में परावर्तन के कारण मृदा के ऊपर की वायु हमें कांपती हुई दिखाई देती है। तो यही कारण है कि जो हमें गर्मियों में जो दूर से दिखती हुई जगह है वो कांपते हुए दिखाई देते हैं, क्योंकि वहाँ पर प्रकाश का क्या हो रहा है, परावर्तन हो रहा है।
तो इस टाइप से हमने जाना। अब हम दूसरे पॉइंट पढ़ते हैं मृदा के और गुण के बारे में कि मृदा द्वारा जल का अवशोषण। इसके लिए भी हम एक्टिविटी समझते हैं एक्टिविटी 9.6 में कि आप एक फ़िल्टर पे, एक प्लास्टिक की कीप ले लीजिए। उस कीप में आप क्या करिए, फ़िल्टर पेपर को लगा लीजिए। फिर आप फ़िल्टर पेपर को लगाएँगे तो आप वहाँ पर क्या कीजिए, एक मतलब कि वहाँ पर बीकर लीजिए और इस तरह से आप एक कीप लीजिए तो और ड्रॉपर लीजिए। तो इन सब चीज़ों को आप रखिए। फिर आप क्या करिए कि उसमें जल की बूंदें जो फ़िल्टर पेपर लिया है उसमें क्या करिए, मिट्टी को डाल दीजिए। ठीक है, मान लीजिए आपने पचास ग्राम मिट्टी तौल कर उसमें डाल दिया। अब मिट्टी को डाल, डालने के बाद आप जो फ़िल्टर पेपर लिए वो मिट्टी में आपने डाल दिया, मिट्टी में आपने डाला फ़िल्टर पेपर को फ़िल्टर पेपर के ऊपर मिट्टी को डाला, फिर आप उसको क्या कीजिए, उसको क्या कीजिए, उसमें जल की बूंदें धीरे धीरे डालिए। अब इस जल को धीरे धीरे आप उसमें डालते जाएँगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि आपने जैसे ही, आपने जैसे सारा जल जो है वो एक स्थान पर नहीं गिराया है, लेकिन उसे क्या किया, मिट्टी ने धीरे धीरे छान करके जो है वो रिस करके किया आरंभ हो जाता है। आप देखेंगे इसमें पानी आप तब तक डालिए जब तक कि पानी रिस करके निकलने ना लगे, तो आप देखेंगे कि पानी धीरे धीरे छान करके जो है वो मिट्टी से पुनः जो है वो बीकर में एकत्र होते जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ मिट्टी में क्या होता है, अवशोषण का गुण होता है। तो यहाँ पर आपने समझा कि मिट्टी में अवशोषण का गुण होता है और यहाँ पर भी एक फॉर्मूला बनता है मिट्टी में अवशोषण होने का कि अवशोषित जल का जो प्रतिशत होता है उसमें हम क्या करते हैं, जो भी हमने जल का आरंभिक मापन लिया है उसको और जल का अंतिम आयतन उसको दोनों को घटा करके और जितना हमने जल लिया है उससे डिवाइड कर देंगे तो और फिर सौ से गुणा कर देंगे तो हमें अवशोषित जल का प्रतिशत पता चल जाएगा कि कितना जल मिट्टी में अवशोषण किया है और कितने जल को उसने जो है बाहर निकाल दिया है। तो इस टाइप से आप यहाँ पर देखेंगे तो किस प्रकार के मृदा में अंतःश्रवण सबसे ज़्यादा होता है, किसमें कम होता है, इसके लिए भी आप समझ सकते हैं कि आप कई सारी मिट्टी को ले आइए, जैसे तालाब या फिर कुएँ में से मिट्टी को ले आइए और फिर उसमें आप अवशोषित करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर भी आप देख रहे होंगे दोस्तों कि किस प्रकार की मृदा सबसे अधिक जल धारण में जल धारण करती है और किस प्रकार की मृदा सबसे कम। तो इसके लिए भी आप और भी एक्टिविटी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों एक और चीज़ पढ़ेंगे मृदा और उसकी फसल के बारे में, यानी मिट्टी से फसल कैसी उगती है या फिर कौन सी मृदा जो है वो कौन सी फसल के लिए होती है। तो भारत में आपको पता है कि जगह जगह पर अलग अलग प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। तो कुछ क्षेत्रों में मृदा जो है वो दोमट है, तो कुछ में बलुई है, तो कुछ में कुछ में मृन्मय है। तो यहाँ पर क्या होता जो हमारा पवन, वर्षा, ताप, प्रकाश और आर्द्रता द्वारा मृदा जो है वो प्रभावित होती है। तो यहाँ पर मृन्मय और दोमटी मृदा ये दोनों ही क्या होती हैं, गेहूँ और चने की फसलों की खेती के लिए उपयुक्त होती हैं। ऐसी मृदा जल धारण करने की क्षमता जो है बहुत ज़्यादा होती है। आपको भी पता है दोस्तों दोमटी मिट्टी में बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि उनके कण के साइज बहुत छोटे छोटे होते हैं। और धान के खेतों के लिए क्या होता है, धान के लिए मृत्तिका एवं जैव पदार्थ से समृद्ध और जल धारण करने की क्षमता वाली मृदा जो है वो ज़्यादा अच्छी होती है। मसूर और दूसरे प्रकार की दालों के लिए दोमट मिट्टी अच्छी होती है, उसमें जल की जल निकासी जो है वो आसानी से हो जाता है। और कपास के लिए बलुई मिट्टी या फिर दोमट मिट्टी, बलुई दोमट दोनों का मिश्रण जो है या फिर केवल दोमट मिट्टी भी हो सकता है, ये उपयुक्त होता है। तो इस टाइप से हम यहाँ पर समझ सकते हैं कि हर मिट्टी जो है वो अलग-अलग प्रकार की फसलों के लिए होती है। गेहूँ जैसी फसलें महीन मृन्मय मृदा में ही उगाई जाती हैं क्योंकि वह ह्यूमस से समृद्ध होती है और ज़्यादा उर्वरक होती है। तो इस टाइप से यहाँ पर हम समझ सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर एक और मिट्टी की उपयोग के बारे में बताया गया है कि मध्य प्रदेश में एक जगह है सोहागपुर, वहाँ पर कुछ बच्चे गए तो उन्होंने एक, जिसे हम कुम्हार बोलते हैं, उनके पास गए। तो उन्होंने देखा कि वहाँ पर कुम्हार दादा जो थे वो क्या लीलाधर एक दादा थे जो कि कुम्हार थे, वो सुराही, मटका, कुल्हड़ ये सब बना रहे थे। तो बच्चों ने उनसे पूछा, क्वेश्चन किया, एक बच्चा था जॉन, उसने पूछा कि आप मिट्टी कहाँ से लाते हैं? तो उन्होंने कहा कि हम किसी बंजर भूमि से ही काली मिट्टी को लेकर आते हैं। फिर उसके बाद एक लड़की राधा ने पूछा कि मिट्टी को कैसे तैयार किया जाता है? तो दादा ने कहा कि सूखी मिट्टी को किसी बड़े टंकी में डाल करके उसमें से कंकड़ पत्थर को बीन लिया जाता है, फिर उसको हम लगभग आठ घंटे के लिए भिगोकर पानी में रख देते हैं, फिर उसमें थोड़ी सी घोड़े की लीद की मात्रा को मिला दिया जाता है जिससे उसको गूँथ गूँथ लिया जाता है और फिर गूँथी हुई मृदा को चौक पर बना करके चाक जो होती है वो बनाने की एक मशीन होती है, मशीन तो नहीं कह सकते, मतलब कि एक जैसे आपने देखा होगा, आप यहाँ डायग्राम में देखेंगे, ये होता है चाक जिस पर क्या बनता है, बर्तन बनाया जाता है, कुम्हार लोग इसी पे बर्तन बनाते हैं। तो इस टाइप से बर्तन बना लिया जाता है और फिर बाद में हाथ के हाथ से उसको क्या दे दिया दे दिया जाता है, अच्छा एक आकार दे दिया जाता है। पहले तो उसको चाक पर नचा करके गोल गोल किया जाता है, फिर उसके बाद उसको जो भी आकृति देनी है उसको दे दी जाती है। दोस्तों यहाँ पर घोड़े की जो भी लीद मिलाई गई है वो इसलिए किया गया है क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, जो हमारा ये जो वाष्पन है वो फास्ट हो सके, क्योंकि यहाँ पर जो सुराही होती है उसमें जो घोड़े की लीद होती है वो सूख करके छोटे-छोटे छिद्र बना लेती है और इन्हीं छिद्रों में से हो करके पानी जो है वो वाष्प बन के निकलता है और फिर ठंडा होता है। यही कारण है कि सुराहियों या मटकों में पानी जो है वो ठंडा होता है। और एक चीज़ और दोस्तों कि ये जो सुहागपुर है ना, सुहागपुर बहुत ही फेमस जगह है सुराहियों और मटकों के लिए मध्य प्रदेश में। तो इस टाइप से हम यहाँ पर देख सकते हैं कि मिट्टी से किस टाइप से बर्तन बनाया गया है। अब हम पढ़ते हैं मृदा अपरदन क्या होता है कि जल, पवन अथवा बर्फ के द्वारा मृदा की ऊपरी सतह का हटना ही अपरदन कहलाता है। मैंने अभी आपको पहले भी बताया था इसी वीडियो में कि अपरदन क्या होता है कि मिट्टी का एक जगह से दूसरी जगह पर जाना ही अपरदन कहलाता है। तो वह जाते कैसे हैं, उनको ले जाने के लिए पवन या फिर हवा पवन या फिर जल या फिर बर्फ़ जो है, ये सभी क्या होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ये जिम्मेदार होते हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने के लिए। और जो पादप होते हैं उनकी अनुपस्थिति में मिट्टी ढीले हो जाते हैं दोस्तों, क्योंकि पादपों की जो जड़ें होती हैं वही मिट्टी को बाँध कर रखती हैं। और ऐसा होता है कि मृदा का अपरदन अगर मान लीजिए मरुस्थली या बंजर भूमि जैसे स्थानों पर ज़्यादा होता है, क्योंकि वहाँ पर क्या है, वनस्पति बहुत कम है, तो मिट्टी उनको बाँध कर रख नहीं पाती हैं, क्योंकि मिट्टियों को बाँध के रखने का काम जो है वो मृदा का हो, मतलब पत, पौधों का होता है। पौधों की जड़ें जो हैं वो मिट्टियों को बाँध के रखती हैं और मरुस्थली जगह पे पौधे कम होते हैं, इस वजह से आपने देखा होगा कि रेगिस्तान में हमेशा धूल उड़ती रहती है। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि मृदा के प्रकार या फिर उनमें उगाई जाने वाली कौन-कौन सी फसलें हैं, इन सब के बारे में आप एक सारणी बना सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप देख रहे हैं कि आज आपने क्या-क्या चीज़ें सीखी। हमने सीखा कि मृदा पृथ्वी पर जीवन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। किसी स्थान की मृदा परिच्छेदिका वहाँ की मृदा की विभिन्न परतों का क्या होती है, परिच्छेद होती है, और यही परतें संस्तर स्थिति कहलाती है, जो कि अभी आपने देखा ए बी सी लेयर जो होती परतें जो मिट्टी के अंदर पाई जाती हैं, क्योंकि सभी जगह मिट्टी समान नहीं होती है। और मृदा विभिन्न प्रकार की होती है, जैसे कि दोमटी, बलुई, मृन्मय, और विभिन्न प्रकार की मृदा में जल की अंतःस्रवण की दर भी अलग-अलग होती है, और यह दर बलुई मृदा में सबसे ज़्यादा होती है और मृन्मय मृदा में सबसे कम। विभिन्न प्रकार की फसलों को उगाने के लिए विभिन्न प्रकार की मृदा उपयुक्त होती है, जैसे चिकनी मिट्टी और दोमट मिट्टी गेहूँ के लिए और चना और धान के लिए होती है, और कपास जो है वह बलुई मिट्टी के लिए उगाई जाती है, तो कपास के लिए बलुई मिट्टी उपयोगी होता है। मृदा जल में अपने, मृदा में अपने जल, मृदा अपने में जल को क्या करता है, रोके रखता है, जिसे मृदा आर्द्रता या मृदा नमी कहते हैं। मृदा की जल को रोके रखने की क्षमता या धारण करने की क्षमता विभिन्न फसलों के लिए महत्वपूर्ण होती है। मृत्तिका का उपयोग बर्तनों, खिलौनों और मूर्तियों को बनाने के लिए किया जाता है। तो इस टाइप से हमने आज के चैप्टर में मिट्टी के बारे में बहुत सारी चीज़ों को पढ़ा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो मृदा के बारे में। आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you so much for watching.